Hello everyone, welcome back to my channel. So आइए आज की इस वीडियो में हम mensuration formula जो कि आयत से रिलेटेड रहेगा, यानी कि Rectangle से रिलेटेड होगा। ओके, तो आइए इन वीडियो में हम आयत से रिलेटेड सभी formula इस वीडियो में हम कवर करते हैं। ओके, ये देखिए आयत हो गया ये आपका। वर्ग और आयत में क्या अंतर है? वर्ग क्या है कि वर्ग की जो होती है चारों भुजा एक समान होती है, लेकिन आयत में क्या होती है, आमने सामने की भुजा सिर्फ बराबर होती है, ज़रूरी नहीं है कि चारों भुजा बराबर हो। ओके, अब यहाँ पर देखिए आयत का क्षेत्रफल, यानी कि क्षेत्रफल को हम लोग कैपिटल ए से डिनोट करते हैं, तो यहाँ पे ए लिख दिया गया है। ठीक है, यानी कि आयत का क्षेत्रफल इक्वल टू होता है लंबाई गुना चौड़ाई, या फिर हम इसे लंबाई को एल से डिनोट करते हैं, चौड़ाई को बी से डिनोट करते हैं और ऊंचाई को एच से डिनोट करते हैं। ठीक है, तो लंबाई गुना चौड़ाई होता है, तो यहाँ पे हम एल इंटू बी भी बोल सकते हैं। ठीक है, अब दूसरा सेकंड formula है आयत का परिमाप। तो आयत का परिमाप इक्वल टू होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, लंबाई प्लस चौड़ाई, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। अब यहाँ पर देखिए इसे हम two into L plus B भी बोल सकते हैं, क्योंकि लंबाई को एल से डिनोट करते हैं, दर्शाते हैं, और चौड़ाई को बी से डिनोट करते हैं, यानी कि दर्शाते हैं। ओके, और ऊंचाई रहेगा तो एच से हम लोग दर्शाते हैं। ओके, नेक्स्ट है आयत का विकर्ण, जिससे हम विकर्ण को हम डी से डिनोट करते हैं, यानी कि यहाँ पे स्मॉल डी लिख दिया गया है। ठीक है, तो आयत का विकर्ण इक्वल टू होता है अंडर रूट लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर, लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर, यानी कि अंडर रूट इसे हम एल का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर भी हम बोल सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आयत की लंबाई। तो आयत की लंबाई इक्वल टू क्षेत्रफल बटा चौड़ाई कह सकते हैं, यानी कि ए कैपिटल ए बटा स्मॉल बी, क्योंकि चौड़ाई को बी से डिनोट करते हैं स्मॉल बी से, और क्षेत्रफल को कैपिटल ए से डिनोट करते हैं। ठीक है, ओके, नेक्स्ट है आयत की चौड़ाई। तो आयत की चौड़ाई इक्वल टू क्षेत्रफल बटा लंबाई होता है, यानी कि कैपिटल ए बटा स्मॉल एल, कैपिटल ए बटा small L. Okay, small L लंबाई को स्मॉल एल से डिनोट करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आयत की परिमिति। परिमिति को हम पी से डिनोट करते हैं। तो आयत की परिमिति इक्वल टू होता है two into under root under root two, two in two into under root two into क्षेत्रफल प्लस विकर्ण का स्क्वायर। इसे आप फिर से यहाँ पे इसे याद करो, मैंने किस तरह इसे पढ़ा है, two into under root two into क्षेत्रफल प्लस विकर्ण का स्क्वायर, या फिर इसे हम इस तरह कह सकते हैं, क्षेत्रफल को हम देखिए क्षेत्रफल को कैपिटल ए से डिनोट करते हैं, विकर्ण को स्मॉल डी से डिनोट करते हैं, तो इस प्रकार भी हम इसे हम लिख सकते हैं two into under root two into capital A plus small D का स्क्वायर, यानी कि सीधा सीधा इसे कह सकते हैं two into under root two into A plus D का स्क्वायर। ओके, यानी कि आगे, आगे अगला इंसान समझ जाना चाहिए उनको कि मतलब ए, एरिया को हम कैपिटल से डिनोट करते हैं और विकर्ण को स्मॉल डी से डिनोट करते हैं। ठीक है जी, नेक्स्ट है आयत की बड़ी भुजा। आयत की बड़ी भुजा निकालना हो तो क्या करेंगे? तो आयत की बड़ी भुजा निकालने के लिए फॉर्मूला होता है अंडर रूट टू इंटू क्षेत्रफल प्लस विकर्ण का स्क्वायर प्लस अंडर रूट विकर्ण स्क्वायर विकर्ण का स्क्वायर माइनस टू इंटू क्षेत्रफल। ओके, या फिर इसे आप इस तरह भी लिख सकते हैं। ओके, आप समझ में आ गया आप हो गया होगा आपको, ठीक है। Under root two into A plus two into A plus D का square plus under root D का स्क्वायर माइनस टू ए बटा टू। ओके, नेक्स्ट है आयत की छोटी भुजा, आयत की छोटी भुजा, ओके, इससे आयत की छोटी भुजा को बी यहाँ पे बी से डिनोट डिनोट करते हैं, ठीक है, और बड़ी भुजा को ए से डिनोट करते हैं। ओके, अब देखिए आयत की छोटी भुजा equal to under root two into क्षेत्रफल बटा क्षेत्रफल प्लस विकर्ण का स्क्वायर माइनस अंडर रूट विकर्ण का स्क्वायर माइनस टू इंटू क्षेत्रफल होता है। ओके, या फिर इसे आप इस प्रकार भी आप लिख सकते हैं under root two into capital A plus small D का square minus under root small D का स्क्वायर माइनस टू इंटू क्षेत्रफल ये है, इस कैपिटल डी है, कैपिटल ए है यानी क्षेत्रफल है बटा टू। ओके, इस प्रकार भी आप इसे आप अल्फ़ाबेट में लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं और भी नेक्स्ट फार्मूला इसका क्या क्या है। अब देखिए नेक्स्ट फार्मूला है, यदि आयत की भुजाओं तथा विकर्ण का अंतर दिया हो क्वेश्चन में तो क्या होता है। तो आयत का क्षेत्रफल तब होगा आपका विकर्ण स्क्वायर, विकर्ण का स्क्वायर माइनस अंतर, अंतर का स्क्वायर बटा टू, यानी कि स्मॉल डी का स्क्वायर माइनस डिफरेंस का स्क्वायर बटा टू, जहाँ अंतर जो है भुजाओं का अंतर है, जहाँ अंतर क्या है भुजाओं का अंतर होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए आयत के चारों दीवारों का क्षेत्रफल पूछेगा तो वो फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई गुना ऊंचाई, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई गुना ऊंचाई, यानी कि two into L plus B into H, ऊंचाई को एच से डिनोट करते हैं, तो इस प्रकार आप याद कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ आप देखिए चतुर्भुज का भी यहाँ पे फॉर्मूला है, मैं यहाँ पे दो ही फॉर्मूला है तो इसे भी मैं यहाँ पे बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ फॉर्मूला है चतुर्भुज का क्षेत्रफल equal to one by two into D into P one plus P two. अब यहाँ पे देखिए जहाँ डी क्या है विकर्ण है और पी वन तथा पी टू क्या है क्रमशः ये विकर्ण पर लंब है, विकर्ण पर जो लंब होगा वही P one plus plus P two है, ठीक है, पी वन और पी टू है, ठीक है। नेक्स्ट है चतुर्भुज का विकर्ण यानी कि डी जो प्रत्येक को 90 डिग्री पर काटता है, तब चतुर्भुज का क्षेत्रफल इक्वल टू होगा डी वन का D one into D two बटा टू। ओके, सो इस प्रकार हम लोगों ने आयत का क्षेत्रफल और चतुर्भुज का क्षेत्रफल इस वीडियो में मैंने कवर किया है। Okay, so I hope video आपको पसंद आया हो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.